नमस्का दोस्तों, स्वालत हैं सबका डेली फिट अफर नीव चैनल कर, आज हम आपके सामने इतने ही खवर के साथ आयें, जीन, आपको बतला लोगें, बिग बॉस 15 में घरवालों को टिकेट टू फिनाले जीतने के लिए सभी भरवालों से ने 80 चोटी का जोर लगा दिया, लेकिन राखी सावन के संचालन का खामियों ने जहां पूरा टास्ट रद्द करा दिया, वही करन और तेजर स्वी के रिष्टों में लगाई उनकी चिंगारी ने दोनों में दूरिया ला दिया, दोनों शांती से बात करने को तयार ही नहीं, आपको यहीं बतला लेकि करन इतना गुस्ता हो गए कि उन्होंने तकिया और सोफा दोनों को देख दिया, जी आपको बतला लेकि करन और तेजा बाहर बैड़ कर बात कर रहे हैं, होते हैं करन कहते हैं मैं तुमारी यहां पर गेम देख रहा है इस पर तेजर सी कहती हैं, उनकी गेम जो है वह साफ बता प्रोमो के दूसरे सीम में करन जोर कहते हैं कि करन कुंदरा कहते हैं कि वह चीजे सही करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन पेजस्वी की तरफ से ऐसा कुछ नहीं हो रहा है अपने आपको आठ साल बड़ा बताते हुए करण पेजस्वी से उनकी डिस्रिस्पेक्ट ना करने को कहते हैं साथ ही बोलते हैं कि अगर कोई दिक्कत है तो वह बता लें दूर हो जाने जी हैं आपको बतला लें कि बिक बॉस के दूसरे प्रोमों करण को तेजस्वी बात्रों एरिया में नजरा आते हैं तब ना यह सब बहुत हर्टफुल होता है जी हां इतना सुनते ही करण पेजस्वी उगले लगा लेते हैं दोनों क्रिस्मस पार्टी के दवरान भी नार्मल दिखाई लेते हैं यानि यह इनका एक छोटी सी नोग जोगती जो अब शोट आउट होए है जी हां आपको बतला करण और तेजस्वी के बीच का प्याद बिग बॉस पंद्रा की घर में रहकर बनाप्रहा कई बार इसे शो के लिए नाटक भी बताया गया लेकिन कई बार ऐसी भी बात होती है कि डोनों एक दूसरों के प्यार में डूबे नजर आती है आपको बतलाने की एपिसोड में बताया गया था कि करण तेजस्वी के बेट पर आ जाते हैं और डोनों एक भी कंबल के अंदर होते हैं तब ही करण तेजा को किस करने की कोश्च करते हैं जिसके बाल एक्ट्रिस को ये कहते सुना गया कि सोचना भी मत सोचना भी मत करण और तेजा की इस नजदीकी पराकि सावन की भी नज़र लगी हुई थी